नमस्गार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों भगवान श्री राम ने भेजा है आपके लिए बहुत यह अच्छी संकीत दोस्वों सुन लिए शमज लिए तो आपकी जुनकाल को बदनने शे कोई भी इंचान रोक नहीं शबता कि दोस्वों जहां विए जुनकाल पर अगर एक बार महरवान हो जाए तो दोस्वों उन्हें अन्यकू परकार के शंकेत यह इश्य मोके देते हैं क्यों कि उनके जुनकाल फूरी तबज़ल्डाए दोस्वों और यह शमी यह बहुत एदा महरवान हो चुके हैं यह यह तो आपके के ऊपर बगवान श्रीराम का शिरबाद आ चुका है जो कि दोस्तों आपको यह शंकेत बेज़े हैं यह शंकेत क्या-क्या है कौन-कौन से लेकर अंद तक जरूर देखिएगा यह दोस्तों बगवान श्रीराम के लिए वीडियो को एक लाइक आप जरूर करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय श्रीराम लिख दें बगवान श्रीराम के शिरबाद शिया आपके शारे बिगड़े कारे बन जाएंगे और द पद के बलका और किशी को अब्मान होता है अपने शरीर के बलका किशी को अब्मान होता है अपने शोंदेर के बलका शाते किशी को अब्मान होता है अपने परीजनों के बलका लेकिन दोस्तों हमारे श्री हर्वान जी महराज को अबिमान है प्रभु श्रीराम जी के श्री हुर्मान जिसे लेनी चाहिए यह अभिमान हमें इश्वर के शौवरूप के होने का गर्व महसुर कराता है नोकी एहंकार अगर इश्वर के शेवक होने का करो जो इस श्रम सार में हमेशा के लिए आधी अनन्त है अर्थात इसके परभावशे हम क्रोध द्वेश जे दोसों इसलिए हमें इश्वर की भक्ती शेवा का विमान गर्ब होना चाहिए क्योंकि दोसों इश्वर की भक्ती अनन्त है और इस पवित्र शेवा में ही शब कुछ नहीत है आप तो दोस्तों अगर आपको अच्छा लगा हो तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक झारूज करे और इनके लिए कमेंट box नहुंग तो आधे दोस्तों से की शाख़ात बात करते है कि भगवान श्रीराम ने आप शिविक के लिए कौन-कौन शे शंकेत बेज़े हैं आने वाले शिविक में आने वाले शाथ दिनों के अंदर आपको कौन-कौन सी बड़े खुशकबरियां मिलने वाली है जिया दोस्तों सबसे पहले आपको बता दे कि अगर आप भक्ती भाव पर यकीन रखते हैं भगवान श्रीराम पर बिश्वास रखते हैं तो दोस्तों आपके जुनकाल में ये खुशकबरियां आपको तो मिलकर ही रहेंगी और दोस्तों आप वीडियो को शुरू से लेकर अंतर तक दिखेगा कि आपको आखिर कौशी खुशकबरी बहुती जल्द शाती दिनों के अंदर मिलने वाले हैं दोस्तों आप शबी को बता दें कि भगवान श्रीराम का शिर्वाद अब आपके शात हो चुका है और आपके जुनकाल में अब ये बड़े बदलाव होकर रहेंगे हम आप शुक बता दें कि दोस्तों आने वाले शाती दिनों के अंदर भगवान श्रीराम के शिर्वाद शे आप सबीका जोड़ दिन होगा व्यस्ता से बरा रहेगा क्योंकि ये श्में आपको बहुत ज़्यदा लाब मिलने वाले हैं और उन कारियों में आप बहुत ज़्यदा व्यस्त होंगे शादे शादोसों आपको बता दें कि भगवान श्रीराम का गुनकान या पूरे शप्ता में आपको करना है शमाजी गतिदियों में भी आपकी यश्मी रूची बढ़ने वाली है बहुती बड़ी अपरचुनुटी यश्मी आपको बगवान श्रीराम के अश्रिवाद से मिलने वाले ही गर के नजदिकी के जो श्रमन्दी है उनके आगमन शे खुश्णुमा मोहल भी यश्मी रह सकता है क्योंकि बहुती बड़ी जसना आपके घर पर होने वाली है क्योंकि भगवान श्रीराम का अश्रिवाद आपके जुनकाल परेश्य होंगे खुशकपडियां आपके पूरे परिवार को खुश कर देंगे जिए दोशों श्राती शात आपको बिता दें कि शंतान के भष्ष को लेकर फाइदेमान योजनाएं पर काम यश्मे होगा दोस्तों आप शरी को बता दें कि बिजनस में जो भी व्यक्ति है याश में उनको बहुत ज़्यदा फायदे मिल सकते हैं पूरी तरह महनत भी आप करते रहें क्योंकि भगवाण शरी राम हमेशा यह बात कहते हैं कि जो भी व्यक्ति अपने आप पर महनत करेगा खुद के भष को बदलने में मेहनत करेगा मैं उनके शाथ हमेशा रहूंगा जिया दोस्तों बगवान श्री राम के शिर्बाश यह श्री में आपको मार्केटिंग शमदी कारियों में भी बहुत ज़्यदा लाब मिलने वाले हैं और फिश में दोस्तों की गतिदियों पर आप जोया हस्पेक्स ना करें दोस्तों यह आपके लिए बहुत यदा कारगार्शीद होंगी शादी साथ दोस्तों आपको बदाते कि आने वाले श्री में नई कामों की योजनाई भी बनेगी उन पर काम करने के लिए कुछ लोगों की मदद भी लेनी पड़ेगी जोगी दोस्तों लोग आपको मदद भी करेंगे क्योंकि उनके मस्तिक में आपके लिए कोई भी बुरा याने होगी परना दोस्तों आपके आज पड़ेशे के लोग ये उशे हैं कि आप खूद ही जानते हैं कभी भी आपको देखना पशुन्द नहीं करते जब भी आप उन्षे कोई मदद लेने जाएंगी तो दोस्तों वो हाथों कर देंगे पर मुखे आने पर फीट दिखा कर चल देंगे लेकिन दोस्तों अफिश के कारियों में आपके शाथ इसा नहीं होगा बगवान श्री राम के शिर्वाज से जीवन बहुत ही अच्छा ये वैथित होने वाले हैं बहुत ये अच्छा कार्य आप शिवी का बनने वाले हैं यश में आत्मिश लेशन दोवारा श्वेंग की व्यक्तित्वों में और रिदिक निखार लाने का प्रयाश करें अस्थान परवर्तन की शमौना भी परवर होंगी शादी साथ दोस्तों हम आप शबी को या बाद बता दें कि बगवान श्री राम के शिर्वाश ये आप शबी की जुनकाल में कि जो महत्पुन कार्य करने की जो उपस्दती है वह बढ़ शक्ती है कार्यों में आपको बहुत यदा लाबकी शमौनवें बन रही है शाद दो सबस्दों आपको बता दें कोई नया कारी कर रहे हैं तो यसमे परिवारेक कि अधिस्यों के श्ला आप और ड़ें कि दोस्तों बड़ावान का शला है तो जरूर यसमे आप इन पर फिद्यां दें पिछले कeni से चले आ रहे हैं जो तनाव हैं यश्मी खत्म होंगे शंतान की केरिये शमंदी कोई सुचना भी आपको मिल सकती है जिनसे आपका घर में खुशियों भरा वातारण भी रहने वाले हैं शाथी साथ दोस्तों आपको बताते हैं कि बहुत ही जल्द आप शुब के जुनकाल में इनकम के लिहाश यह जो समय हैं बहुत यह अच्छा गत्तीम से आगे बढ़ने वाले हैं आप अपनी सोच के वापिर बुद्ध्यमेता से हर्श मश्या का हल प्राप्त कर लेंगे और उनमें शक्षम भी रहेंगे क्योंकि यश्मी भगवान श्री राम आपके शाथ रहने वाले हैं यह कि उनकम काल में चमतकार की रूप में कारी करेगा हर बिगड़े कारी भी शानित में रहना आपको मांश्रिक शांती प्रदान करेगा शाथ शाथ दोस्तों यश्मी आप भगवान श्री राम के चरणों में भी अवश्य जाएं आपके लिए पोहत ज़्यादा लाबकारी शमें शाबित होंगे बच्चे भी यश्मी आपके आग्यकारी बनेंगे आ अब पूरा करने की कोशिश करेंगे और यश्मी आप कामया भी रहेंगे जिने कारियों में आपको शफलता की प्राप्ती हुई थी ते दोस्तों यश्मी आप अपने मेहनत और लगन के विश्वास पर होकर उन कारियों में भी आप शपलताओं को अर्जित कर लेंगे वो को दिखा देंगे कि आप भी किशी से कम नहीं प्रतु दोसों हम आप शुप बता दें कि कभी भी अपने शुपलताओं पर घमंड ना करें क्यों दोसों ये भगवान का हार होता है घमंड किशी के ऊपर भी ना करें हम आप शुप बता दें कि शमें आपके पक्ष में यश्म आपको परापत होगी ज्यादोसु मुश्क्य उप्राइब्स हम की आपको मिल सकते है बढरे शुरबाद आपको मिलता रहेगा आपको बताते कि अधिमे श्रीया में किप जरूर करें कि दिन अधाए में और سमय श्रीया और स्यवाद राजाराम का जाब करें, दोस्तों, आप श्रवी की जुनकाल में बहुत इबड़े चमदकार आपको देखने को मिलेगी, दोस्तों, हम आपको बदा दें की पारविर गतिदियों, जो भी शमश्याएं परिवार की बीच हुई थी, दोस्तों, यश में खत्म होगा, और करियर के चित्र में बहुत भड़ा खुशकबरी मिलने वाली है शादिसा दोस्तों आपको बिजनस करते हैं चोटा दुकान है या पिर कोई बड़ी बिजनस है तो दोस्तों यश्मी आपको बहुत तरक्की देखने को मिलेंगे या पिर अगर आपके पास कोई बिजनस नहीं ह बनाई थी अब उन्हें कारी रूप देने का नुकुल शमय आ गया है दोस्तों यश्मी किशिवी वरकार की शमश्या का शमाधान निकालने के लिए जो शमय हैं बहुत उत्तम शमय हैं बेट कर बात करें शमश्याओं का हल होगा शाद दोस्तों आपको बताया है कि यूआ बनोशे आपको चुटकरा मिलेगा तो यश्मी आपको बिना जाने समझे किसी के ऊपर विश्वास ना करें किसी को अपना कारी दे रहे हैं तो दोस्तों शब्से पहले उनकी आप अजांस परताल करें कि यह व्यक्ति आपके लिए शही है या फिर गलत है तभी उन्हें पर श्रदेश की विवास्ट मंदी कोई उत्तम रिस्ता भी यश्मी आ सकता है शादी दोस्तों के शाद गेट टूगेदर श्मंदी प्रगेन में बनेंगे और काफी अच्छा महल यश्मी आपको देखने को मिलेंगे जे दोस्तों अलग-अलग विचारों की व्यक्ति या पिर जिसका जन्म हुआ है उसकी मिर्टियू निसित है अपने हरचन को शुधारो जिसे की मिर्टियू मंगल हो इस शंसार में कभी कई कोई किशी के शात सदा नहीं रह सकता जिसने आज जूड़े हुए है उनसे एक दिन बिच्छरना पड़ेगा जे दोस्तों जिव अकेला ही पैदा होता है और अकेला ही मर कर जाता है अपनी करनी धर्नी का पाप पूर्नी का फल भी अकेला ही भुगतता है अतर धर्म मैं जिवन जीना चाहिए जिसे की मिर्टियू के बाद भी नरक में नौ जाना पड़े बिना नागा भजन शिमरन करो तो दोस्तों उमीद करते हैं आज का यह वीडियो आपको बहुत ज्यादा प्रशन आया है प्रशन आया तो दोस्तों वीडियो को एक अलाई जरू करें धन्यवाद